28 साल पहले करोड़ों की लागत से वेकोली द्वारा बनाई गई मुंगोली वर्धा नदी पर बने पुल का आधा हिस्सा धंस गया है। पुल के बीचों बीच में स्थित एक पिलर नीचे चला गया है, जिसके कारण पुल की उत्तरी सतह का आधा भाग एक फीट नीचे जा चुका है, जो कभी भी धराशायी हो सकता है। पुलिया पर से गुजरने वाले चंद्रपुर, यवतमाल के राहगीर और वेकोली के मुंगोली, कोलगांव और पेनगंगा आदि खदानों से रोजाना निकलने वाले लाखों टन की कोयला परिवहन ठप होने की कगार पर है।
28 वर्ष पूर्व उन्नीस में वेकोली वणी क्षेत्र के मुंगोली खदान शुरू किया गया था। इस खदान से निकलने वाली हजारों टन कोयले की परिवहन हेतु नाकोड़ा गांव के छोर पर वर्धा नदी के तट पर नौ पिलर का लगभग 500 मीटर से अधिक लंबी पुल का निर्माण किया गया। इस पुल से मुंगोली सहित कोलगांव, पेनगंग खदानों से लाखों टन कोयले की परिवहन हो रहा है। लेकिन इस वर्ष हुए भारी बारिश के चलते वर्धा नदी कई दिनों तक उफान पर थी, जिसके चलते महज दो महीने के भीतर चार बार यह पुलिया डूब गया था। इस पुलिया को सुचारू रूप से शुरू करने में एक महीने से अधिक समय लगा था। पुलिया पर ऊपर ही सतह पर स्थित कंक्रीट का मरम्मत तो किया गया था, लेकिन अब पुलिया के नौ पिलर में से बीचों बीच में स्थित पांचवा पिलर एक तरफ झुक गया, जिससे कभी भी दुर्घटना होने की संभावना बनी हुई है। गुरुवार को वेकोली वणी क्षेत्र के क्षेत्रीय महाप्रबंधक आभास सिंह व अन्य अधिकारियों ने इस पुल का निरीक्षण किया। जल्द ही पुल को बंद कर वर्धा नदी पर अस्थायी रास्ता बनाने के संकेत दिए हैं।